Hello guys, birds care info में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पेट को चोट लग जाती है, आपका पेट इंजर्ड हो जाता है और कभी-कभी उस चोट पर से ब्लड भी आने लगता है, तो ऐसे सिचुएशन में अपने पेट की ट्रीटमेंट अपने घर पर कैसे कर सकते हैं। तो आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड हेल्पफुल होने वाली है, सो वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लें ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, कई बार आपका पेट इंजर्ड हो जाता है। पेट के केज में शार्प वायर निकले होने के कारण भी वो इंजर्ड हो जाते हैं, या आपका पेट का नेल बढ़ गए हो तो भी वो खुद को इंजर्ड कर लेते हैं। तो इसका ट्रीटमेंट कैसे करना है कि आपका पैर ठीक हो जाए। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि आपका पेट इंजर्ड ना हो इसके लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं। तो इसके लिए आपके पेट का केज बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, उस केज में कोई भी शार्प बाहर नहीं निकला होना चाहिए। मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके पेट के लिए परफेक्ट साइज का केज लिंक दे दूंगा, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो एक बार ज़रूर से चेकआउट कर लेना। इसके अलावा आपके पेट का नेल बढ़ जाए तो उस टाइम अगर आपका पैरेट अपने फेदर को या नोज के पास स्क्रैच करता है तो वो कई बार इंजर्ड भी हो जाता है। तो इसके लिए अपने पैरेट के नेल्स को ट्रिम कर देना है। और अपने पैरेट के नेल्स को कैसे ट्रिम करना है इसके लिए मुझे अलग से वीडियो बनाना होगा, तो आप हमें कमेंट करके बताएं कि मैं इस टॉपिक पर वीडियो बनाऊं या नहीं। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आपका पेट इंजर्ड हो जाता है तो इसका ट्रीटमेंट कैसे करना है। तो इसके लिए आपको चाहिए होगा बीटाडाइन पाउडर। बीटाडाइन पाउडर को चोट वाली जगह पर लगा देना है, जिस उसका ब्लड निकलना बंद हो जाएगा। इसके साथ आपको चाहिए होगा मेलोनेक्स, ये आपको बेड के पास से ही मिलेगा। इसको दो दो ड्रॉप दिन में दो बार तीन दिन तक देना है। और ज़्यादा ब्लड निकलने के कारण आपका पेट वीक पड़ जाता है, तो उसके लिए उसे फ्रूट्स दें, बट इस प्रोसेस में उसे खट्टे फल नहीं देना है। इसके साथ साथ अगर आप उसे एक मल्टीविटामिन दें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मल्टीविटामिन में आप बाइमिनरल सिरप का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बाइमिनरल सिरप ना मिले तो आप A to Z multivitamin syrup भी दे सकते हैं। और मल्टीविटामिन को दो ड्रॉप डेली करके देना है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।
आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.